Hello guys, you are watching financial goals the retailers point, we are retailers. दोस्तों आज के वीडियो में मैं आपको एक बहुत ही ज़्यादा कमाल की स्ट्रेटजी बताने वाला हूँ जिसका नाम है Poor Man Covered Call। दोस्तों ये जो स्ट्रेटजी है ये एक Hedging strategy और बहुत ही ज़्यादा कमाल की स्ट्रेटजी है। तो जैसे जैसे आप वीडियो को देखते जाएंगे तो आपको खुद लगेगा कि हाँ ये एक बहुत ही ज़्यादा कमाल की स्ट्रेटजी है, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आपको डिस्क्लेमर दे दूं कि ये स्ट्रेटजी आपको कब यूज़ करनी है। दोस्तों कोई भी स्ट्रेटजी अगर आप अपनाएंगे तो आपका एक व्यू होना चाहिए मार्केट पे, ठीक है। तो दोस्तों इस अगर आपको ये स्ट्रेटजी यहाँ पर अप्लाई करनी है तो सिर्फ सिंपल आपका व्यू मार्केट पे क्या होना चाहिए, डायरेक्शनल होना चाहिए कि मार्केट या तो ऊपर जाएगा या हमारा मार्केट क्या है दोस्तों नीचे जाएगा, ठीक है। तो आपका क्या दोस्तों व्यू होना चाहिए मार्केट पर, या तो ऊपर या नीचे। तो दोस्तों ये जो स्ट्रेटजी है आ, ये इसलिए भी खास है क्योंकि इसमें इसको इनिशिएट करने के लिए बहुत कम यहाँ पर मार्जिन की ज़रूरत पड़ेगी। तो मैं अभी आपको पहले यहाँ पर एक इसका थ्योरेटिकल बताऊंगा, फिर मैं आपको यहाँ पर एसबीआई के स्टॉक पर आ, ये आप ये स्ट्रेटजी आपको यहाँ पर डाल के दिखाऊंगा। तो दोस्तों आप नाम देखिए इसका Poor Man Covered Call। इसका मतलब ये है कि अगर आपका मार्केट पर व्यू है बुलिश तो आप क्या कॉल में काम करेंगे, अगर आपका मार्केट पर व्यू क्या है बियरिश है तो आप क्या है आप पुट्स में काम करेंगे, ठीक है। तो अभी हम आपको कॉल्स के माध्यम से, मतलब यानी कि कि मार्केट पर आपका व्यू है बुलिश, उसके हिसाब से ये स्ट्रेटजी आपको समझाने की कोशिश करेंगे। जिन लोगों का कैपिटल कम है उनके लिए काफ़ी कमाल की यहाँ पर ये स्ट्रेटजी होने वाली, क्योंकि आ, आ, आपको जब भी आप इस स्ट्रेटजी के अकॉर्डिंग आप ट्रेड डालोगे तो आपको क्या एक लंबा चौड़ा ब्रेक इवन यहाँ पर मिलने वाला है। तो अगर आप जैसे कोई ट्रेड डालते हो और आपको लगता है मार्केट पर ऊपर मार्केट जाएगा और आपको चाहिए कि यार मेरा तीन चार पॉइंट का क्या होना चाहिए, थोड़ा मेरे को यहाँ पर एक एक प्रोटेक्शन चाहिए ताकि मेरा अगर मैं टू हंड्रेड पर ट्रेड ओपन कर रहा हूँ बाइंग की तो टू हंड्रेड के नीचे जाते ही मेरा कोई लॉस नहीं होना चाहिए। अगर आपको चार पाँच पॉइंट का ब्रेक इवन चाहिए तो इस स्ट्रेटजी में वो मिलेगा दोस्तों। तो अभी हम आपको यहाँ पर इसके एलिमेंट्स बता देते हैं कि आपको इस स्ट्रेटजी में कैसे काम करना है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना, हम मैंने आपको बताया कि हम आपको कॉल्स के माध्यम से यहाँ पर आपको बताएंगे कि मार्केट पर अगर आपका व्यू क्या है बुलिश है तो आप इस स्ट्रेटजी को कैसे अमल में ला सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको जैसे मैंने आपको दिख रहा होगा sell out of the money call N T, कहने इसका मतलब ये आपको क्या करना है, एन टी ई का मतलब है दोस्तों नियर टर्म एक्सपिरेशन, मतलब पास का पास की एक्सपायरी वाला आ, आ, जो भी आप स्ट्राइक प्राइस चुन रहे हैं। और buy in the money call L D मतलब लॉन्गर टर्म एक्सपिरेशन, इसको हम इनिशिएट कैसे करेंगे वो मैं आपको बताता हूँ। दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना है कि अगर आपका मार्केट पर व्यू है तो हम क्या है Poor Man Covered Call strategy को लगा रहे हैं, तो आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको नियर टर्म एक्सपिरेशन का यहाँ पर एक कॉल यहाँ पर दोस्तों क्या करना है, सेल करना है, ठीक है। तो आप समझने की कोशिश कीजिए आपको क्या करना है, नियर टर्म एक्सपिरेशन का, जैसे कि आप मैं आपको एग्जांपल दूँ कि जैसे कि दोस्तों सितंबर अभी यहाँ पर चल रहा है तो आपको क्या सितंबर का कॉल क्या करना है दोस्तों, सेल करना है, ठीक है। मैं इसके हिसाब से बता रहा हूँ कि आपको out of the out of out of the money का कॉल यहाँ पर सेल करना है सितंबर मंथ का, ठीक है। ये आपको समझ में आ गया। अब इसी को हेज करने के लिए आपको क्या करना है दोस्तों, बाई आप देख सकते हैं यहाँ पर buy in the money, buy in the money call L T, कहने का मतलब ये अब आपने क्या किया, एक आपने कॉल यहाँ पर सेल कर दी नियर टर्म की, ठीक है, मतलब सितंबर का मंथ चल रहा है तो सितंबर की, ठीक है।
अब आपको क्या करना है, एक आपको इन द मनी की कॉल यहाँ पर बाई करनी है और जो उसकी, जो दोस्तों उसकी एक्सपायरी होगी वो होगी दोस्तों आ, एक मिनट, जो उसकी एक्सपायरी होगी वो होगी यहाँ पर आ, उसकी लॉन्गर टर्म एक्सपायरेशन। जैसे कि अभी सितंबर चल रहा है तो अगर आपको यहाँ पर बाई करना है तो आप करेंगे दोस्तों अक्टूबर की, ठीक है। आपको क्या करना है, अक्टूबर की यहाँ पर, अक्टूबर एक्सपायरी की यहाँ पर आपको कॉल यहाँ पर बाई करनी है। ये आपको समझ में आ गया होगा, मैं आपको एक बार फिर बता देता हूँ आपको क्या करना है। आपको आउट ऑफ द मनी की कॉल एक सेल करनी है, लॉन्गर टर्म एक्सपिरेशन कहने का, सॉरी नियर टर्म एक्सपिरेशन कहने का मतलब जो पास वाली हमारी मंथ है उसकी एक्सपायरी हमको आ, सेल करनी है ताकि हम टाइम डिके ले सकें, और हमको एक लॉट बाई करनी है इन द मनी और जिसकी एक्सपायरी होगी दूर की, जैसे सितंबर के बाद क्या था दोस्तों अक्टूबर, तो आपको क्या चुनना है दोस्तों अक्टूबर, ठीक है। ये हमारा यहाँ पर इसका सेटअप था पुअर मैन कवर्ड कॉल का, ठीक है। ये मैंने आपको बता दिया। इसमें आपको हल्का फुल्का टाइम डीके मिलेगा, टाइम डीके नहीं, हम स्पेशली हमारा डायरेक्शनल व्यू है तो इस स्ट्रेटेजी में हम ये आपको बताएंगे। तो ये आपको क्लियर होगा कि भाई ये ट्रेड आपको कैसे डालनी है, ठीक है। आ, एक आउट द मनी की कॉल आपको सेल करनी है, इन द मनी की कॉल बाई करनी है लॉन्ग टर्म एक्सपिरेशन की। अब हम
तो गाइज अभी हम आपको यहाँ पर एस बी I के स्टॉक में poor man covered call strategy deploy करके यहाँ पर आपको दिखाने वाले हैं, ठीक है दोस्तों। यहाँ ये कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है, मैं अगेन बता रहा हूँ, आप अपने हिसाब से इन चीज़ों को यहाँ पर क्या कर सकते हैं दोस्तों, एडजस्ट कर सकते हैं। बट आप थीम यहाँ ध्यान रखिए कि आपको out of the money call यहाँ पर बेचनी है, इन द मनी कॉल यहाँ पर बाई करनी है। एक्सप्रेशन बाइंग कॉल का दूर का होगा और सेल कॉल का यहाँ पर पास का होगा, ठीक है। तो अभी यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर जो हमारा एस बी I का जो फ्यूचर का प्राइस चल रहा है वो चल रहा है यहाँ पर, सॉरी स्पॉट का वन नाइन्टी सेवन पॉइंट नाइन, मतलब लगभग लगभग एक सौ अट्ठानवे रुपये यहाँ पर चल रहा है, ठीक है। तो जैसा कि मैंने आपको वीडियो के शुरू में ही बताया था कि अगर आप इस स्ट्रेटेजी को डिप्लॉय करते हैं तो आपको यहाँ पर ब्रेक इवन का फ़ायदा होगा, आपको थोड़ा लंबा ब्रेक इवन यहाँ पर मिलने वाला है। तो अभी हम क्या करते हैं अपनी स्ट्रेटेजी के अकॉर्डिंग यहाँ पर इसको डिप्लॉय करते हैं। तो हमने क्या बताया था आपको कि हमको out of the money call यहाँ पर बेचनी है नियर टर्म एक्सप्रेशन की। तो दोस्तों नियर टर्म एक्सप्रेशन कौन सी होगी हमारी, चौबीस सितंबर दो हज़ार बीस। तो ऑप्शन का स्ट्राइक प्राइस हम लेते हैं अभी दो वन नाइन्टी एट चल रहा है तो हम यहाँ पर लेते हैं दो सौ पाँच, ठीक है। दो सौ पाँच हमारा out of the money call हो गया है। तो आप दो सौ, दो सौ दस भी ले सकते हैं दोस्तों, आप अपने हिसाब से यहाँ पर ले सकते हैं, ठीक है। मैं आपको यहाँ पर एक जनरल आइडिया दे रहा हूँ, ठीक है। कॉल को यहाँ पर हमने क्या करेंगे दोस्तों, सेल करेंगे, ठीक है। अभी हम यहाँ पर क्या कर लेते हैं, ऐड पोजीशन कर लेते हैं। उसके बाद मैंने आपको बताया था कि आप कॉल को बेचने के बाद आपको यहाँ पर इन द मनी कॉल यहाँ पर बाई करनी है, ठीक है। अब हम इन द मनी कॉल को यहाँ पर क्या करते हैं दोस्तों, बाई करते हैं, ठीक है। तो जो एक्सप्रेशन होगा वो होगा उनतीस अक्टूबर का, क्योंकि दूर की कॉल को यहाँ पर हमको क्या करना है, बाई करना है। और इन द मनी क्या होगा दोस्तों, हम ले लेते हैं वन नाइन्टी फाइव को यहाँ पर इन द मनी यहाँ पर ले लेते हैं, होगी कॉल और इसको करना बाई, जिसका प्राइस चल रहा है फिफ्टीन रुपये ट्वेंटी फाइव पैसे, इसको हम ऐड पोजीशन में कर देते हैं, ठीक है। ये अब हमने अपना सेटअप कर दिया। अब हम देखते हैं कि हमको क्या यहाँ पर मिलने वाला है, ठीक है। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर ट्रेड दिखा देता हूँ। ये हो गई हमारी ट्रेड जिसमें हमने आपको बताया यहाँ पर एक मिनट, जिसमें आपको बताया यहाँ पर ये हो गया हमारा 205 की कॉल को हमने बेचा है सितंबर सीरीज और एक सौ पचानवे की कॉल को यहाँ पर बाई किया in the money October series, ठीक है। तो दोस्तों जो हमारा प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट है वो सिक्सटी थ्री पॉइंट, एक मिनट, एक मिनट दोस्तों, ठीक है। तो दोस्तों जो हमारा प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट है वो 63.86 बैठ रहा है, आप इस पर ध्यान मत दीजिए। तो दोस्तों जो हमारे पर मैक्स प्रॉफिट बैठने वाला है वो बैठने वाला है 21,644 और जो हमारा मैक्स लॉस यहाँ पर बैठेगा वो बैठेगा 31,950, मतलब बत्तीस हज़ार के आसपास, ठीक है। तो बट आप मैक्स लॉस ज़्यादा होगा इस चीज़ से मत घबराइए, ठीक है। तो मैं आपको पहले ब्रेक इवन भी दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर जो हमारा ब्रेक इवन है दोस्तों वो वन नाइन्टी टू पॉइंट फाइव बैठ रहा है और अपर साइड में बैठ रहा है टू एट सेवन, जो कि जाना पॉसिबल नहीं है सितंबर सीरीज में एस बी आई का। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि जो हमारा यहाँ पर जो हमारा एस बी आई का जो स्टॉक है वो कितना चल रहा है, वो हमारा वन नाइन टी एट के आसपास यहाँ पर चल रहा है। और हम जो हमको ब्रेक ब्रेक इवन यहाँ पर मिल रहा है वो मिल रहा है दोस्तों वन नाइन टू पॉइंट फाइव, ठीक है। तो आप देख सकते हैं आपको तकरीबन तकरीबन पाँच पॉइंट पाँच का यहाँ पर क्या मिल रहा है दोस्तों, एक्स्ट्रा ब्रेक इवन मिल रहा है। इसके बाद आपको यहाँ पर लॉस स्टार्ट होगा। तो इस मैंने आपको बताया था इस स्ट्रेटजी की खास बात यह है कि यहाँ पर आपको जो मार्जिन है वो भी कम लगता है, बहुत ज़्यादा, बहुत ही कम लगता है। तो जैसे कि हमारा एस्टिमेटेड मार्जिन यहाँ पर ट्वेंटी वन थाउजेंड दिखा रहा है, बट अगर आप इसको डिप्लॉय करेंगे ज़ेरोधा वगैरह में तो फोर्टी के आसपास आपका काम यहाँ पर हो जाएगा, ठीक है। तो ये तो बात रही इसकी। तो अभी हम यहाँ पर देख लेते हैं इसका थोड़ा क्या आ, हमारा पे ऑफ डायग्राम, ठीक है। तो दोस्तों कुछ इस टाइप का यहाँ पर पे ऑफ डायग्राम बनना, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि आपका जो लॉस स्टार्ट होगा वो 192 के बाद होगा, मैक्सिमम प्रॉफिट होगा जो कॉल आपने बेची है अगर उसके बाद मार्केट एक्सपायर होता, कोई दिक्कत नहीं है। अगर मार्केट, अगर आपने ब्लू बुलिश व्यू लिया है, अगर मार्केट ऊपर भी जाता है तब भी आप अच्छा खासा पैसा यहाँ पर बनाने वाले हैं विद आपका जो लॉस है वो एकदम फिक्स है। मान लो मार्केट हमारा बिल्कुल अगेंस्ट चला जाता है और मार्केट हमारा 183 आ जाता है, ठीक है। तो दोस्तों 183 आने के बाद मार्केट आप देख सकते हैं 198 पर आपने ट्रेड ओपन की थी और 183, कहने का मतलब आप कितना पॉइंट्स गलत साबित हुए दोस्तों, 198 से आठ और तीन, सॉरी आठ और आठ मतलब लगभग लगभग पंद्रह या सोलह पॉइंट आप गलत प्रूव हुए, तब भी आपका बारह हज़ार या दस हज़ार के आसपास ही लॉस हो रहा है। तो यही मैजिक है इस स्ट्रैटेजी का, ठीक है। आप इसको जितने अच्छे से अप्लाई करेंगे उतना आपको बेनिफिट होगा, ठीक है। पर डिस्क्लेमर ये है कि आप ट्रेड तभी डालें जब आपका डायरेक्शनल व्यू हो, बिना व्यू के तो कोई भी स्ट्रेटजी काम नहीं करेगी दोस्तों, कुछ ना कुछ व्यू ज़रूर रखना पड़ता है मार्केट में तभी पैसा बनता है। तो ये उन लोगों के लिए जो यहाँ पर आ, कम मार्जिन है जिनके पास और पोजिशनल ट्रेडिंग करना चाहते हैं, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं, बहुत अच्छी यहाँ पर स्ट्रेटजी मैं इसको मानता हूँ दोस्तों। अगर बहुत ज़्यादा इसमें अगर बहुत बड़ी गिरावट भी आ जाता है तो मान लो जो हमारा मैक्सिमम लॉस हम बता रहे हैं इकतीस हज़ार का, वो कब होगा दोस्तों? वो होगा मार्केट जब आपका एक सौ बयालीस हज़ार का, जो कि पचास पॉइंट दूर है, लगभग लगभग यहाँ से एस बी आई को तीस परसेंट गिरना होगा। कितना? ट्वेंटी एट परसेंट तब आपका मैक्सिमम लॉस होगा, जो कि पॉसिबल नहीं है। आप ये देखने की कोशिश कीजिए, जो आपका मैक्सिमम लॉस है वो कितना है? थर्टी वन थाउजेंड, जो कि अट्ठाईस परसेंट की गिरावट के बाद आपको होगा, ठीक है। और वहीं आपका जो मैक्सिमम प्रॉफिट ट्वेंटी वन थाउजेंड, वो कब हो जाएगा दोस्तों? अगर स्पॉट प्राइस है आपका जो एस बी आई है केवल चार परसेंट ऊपर चला जाए, तो आप देख सकते हैं कितनी कमाल की यहाँ पर ये स्ट्रेटजी है। तो अगर हम ग्रीक्स यहाँ पर देखने की कोशिश करें तो हल्का सा यहाँ पर theta decay का आपको बेनिफिट मिलेगा, बाकी हम डिस्कस नहीं करेंगे क्योंकि उनका कुछ फ़ायदा नहीं है। तो आई होप ये वीडियो आपको अच्छी लगेगी। ऐसी ही कमाल की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक करें, और कुछ भी इस स्ट्रेटजी से रिगार्डिंग आपको डाउट है तो आप हमको यहाँ पर कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं या पर्सनल हमको मैसेज भी कर सकते हैं, हम आपका रिप्लाई ज़रूर करेंगे। अभी के लिए मैं वीडियो को ख़त्म करता हूँ। बाय दोस्तों।